हेलो दोस्तों, आज हम community हेल्थ का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है iceberg phenomenon. अभी iceberg phenomenon community एरिया में या फिर सामुदायिक एरिया में किसी डिजीज के लिए यूज किया जाता है। अब ये iceberg phenomenon का मतलब क्या है? iceberg का मतलब होता है बर्फ का एक टुकड़ा। जब कोई समुद्र में एक बहुत बड़ा बर्फ का कोई टुकड़ा हो ना, तो उसको बोला करते हैं हम iceberg phenomenon मतलब कोई घटना हुई हो, कोई ऐसा फैक्ट जो किसी चीज से रिलेट कर रहा हो, तो ऐसी घटना जो iceberg के साथ में रिलेट की गई है community एरिया में, और ये community एरिया में रिलेट की गई है डिजीज पोर्शन से। तो सीधा सीधा यहाँ पे बोलने की कोशिश की गई है कि community हेल्थ में जो भी डिजीज हुआ करती हैं उसको रिलेट कर दिया गया iceberg से। iceberg मतलब समुद्र में कोई ऐसा बर्फ का टुकड़ा इसी फिनोमेना के साथ में अटैच कर दिया गया, iceberg phenomenon of disease. पहला पॉइंट यहाँ पे है, according to iceberg phenomena disease in community represent with iceberg. Iceberg मतलब इस बर्फ के टुकड़े से रिलेट की गई है community में होने वाले डिजीज को। अब यह बर्फ के टुकड़े से कैसे रिलेट की गई है? अब एक बार इस यहाँ पे टुकड़े को देखो कि जो भी ये पूरा समुद्र है, अगर बड़ा समुद्र है, समुद्र में कोई बर्फ का कोई टुकड़ा हो तो ऐसा होता है कि जो हमें दिखाई देता है, जो हम देखते हैं वो ऊपर से ही देखते हैं। ऊपर से देखने वाली चीजें मतलब जो फ्लोटिंग पोर्शन है, जो ऊपर की तरफ को तैर रहा हो, तो उसे बोला करते हैं हम फ्लोटिंग पोर्शन। ये बाहर की तरफ को हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन जो हमें बाहर की तरफ को दिखाई दे रहा है उससे कहीं ज्यादा उसका बेस हुआ करता है। ये नीचे की तरफ को ये एक लाइन दिखाई दे रही है, water line, तो वाटर के अंदर इसका मोस्ट ऑफ जो मेजर पोर्शन होता है वो पानी के अंदर ही हुआ करता है। तो इसको ऐसा माना जाता है कि वन टेन के अकॉर्डिंग कि ओनली टेन परसेंट होता है ऊपर का पोर्शन जो हमें दिखाई दे रहा है, और बाकी जो रिमेनिंग पोर्शन है जो हमें दिखाई नहीं दिया करता है, मतलब जो पानी के अंदर हुआ करता है। तो इसी फिनोमेना को रिलेट किया गया community में होने वाली डिजीज के अकॉर्डिंग। ये रिप्रेजेंट कैसे करता है? ये रिप्रेजेंट इस तरीके से किया करता है कि जो भी ये water line है, इससे ऊपर जो भी दिखाई देने वाला पोर्शन है, मतलब जो community में होने वाली डिजीजेज हैं जो सबको दिखाई देती हैं, दिखाई देती हैं मतलब जिसके साइन एंड सिम्टम आया करते हैं, बीमारी के लक्षण आया करते हैं, तो वही दिखाई दिया करते हैं, तो उसको रिलेट कर दिया करते हैं। जो हमें दिखाई देने वाला पोर्शन ये फ्लोटिंग टिप है, तो इससे रिलेट कर देते हैं। तो community में होने वाली जितनी भी डिजीज जो दिखाई देती हैं उसको हम water line से ऊपर वाले मार्कर में यानी कि फ्लोटिंग टिप में पढ़ा करते हैं। और ये फ्लोटिंग टिप है जो दिखाई देने वाली बीमारी है, इसको देखता कौन है? क्लिनिकल या फिर कोई डॉक्टर ही देखता है इसको। इसको डॉक्टर देख के ही ऑब्जर्व कर सकता है। जबकि डिजीज होने से पहले वाली जो भी सिचुएशन है जो किसी को दिखाई नहीं दे रही है, उसको सब मोर्जन, सब मर्ज पोर्शन बोला करते हैं, मतलब वो छुपा हुआ पोर्शन है जिसको कोई देख ही नहीं पाता। तो सबमर्ज पोर्शन में कौन सी कंडीशन आ गई? बीमारी जो दिखाई दे रही है उससे पहले वाली सिचुएशन, मतलब जो जिनकी शुरुआत हुई है, या वो जिनके साइन एंड सिम्टम नहीं आया करते हैं, या वो कैरियर वाली सिचुएशन में, उसी को यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। वो बीमारी जो लेटेंट केस में हो, लेटेंट केस में मतलब कोई भी वायरस हो या कोई भी एंटीजन हो, वो फेज में जिसमें बीमारी वो नहीं फैलाता है, लेकिन इनएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट भी होता है बॉडी में, उनको लेटेंट केस बोलते हैं। इनअपेरेंट केस जिनमें साइन एंड सिम्टम नहीं दिखाई देते हैं। प्री सिम्टमेटिक केसेस मतलब जैसे फीवर आने वाला है तो फीवर से आने वाली पहली सिचुएशन में इन्फेक्शन बॉडी में हो गया हो गया, लेकिन उस टाइम कोई साइन एंड सिम्टम नहीं आ रहे हैं, तो वो केसेस भी इसमें रखे गए हैं। साथ साथ में कुछ अनडायग्नोसिस केसेस कि जिनको डायग्नोस नहीं किया गया, किया गया है लेकिन वो बीमारी तो है, या फिर कैरियर, कैरियर मतलब जो ट्रेवल क्या करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे बीमारी को फैलाने में हेल्प किया करते हैं, तो उनको कैरियर बोलते हैं। लेकिन उनमें खुद में कोई बीमारी नहीं है, लेकिन वो फैला तो रहे हैं बीमारियाँ। तो ये सब के सब केसेस को, ये सब केसेस हाइड होते हैं, इनको डॉक्टर्स नहीं पहचान पाते क्योंकि साइन एंड सिम्टम ही नहीं होते हैं, तो इसलिए इनको बोला गया है सबमर्ज पोर्शन में ही इस iceberg के फिनोमेना के साथ में रिलेट कर दिया गया है। तो सेम ऐसे ही जैसे iceberg phenomenon है, इसी को ही रिलेट करना बिल्कुल सटीक इसका कंपैरिजन है बीमारी का। तो अब इसमें हमने तीन पोर्शन में इसको डिवाइड किया गया है। एक तो वो बीमारियाँ जो दिखाई देती हैं उनको बोला Floting tip, एक है जो दिखाई नहीं दिया देती हैं उनको बोला है Submerge Portion, और एक है water line. Water line को मतलब है कि वो कंडीशन जो Submerge Portion में भी है और Floting tip में भी है। जैसे कि वो सिचुएशन है, एक एग्जांपल मैं देता हूं आपको, जैसे बीपी किसी का बढ़ा हुआ है, अ, one thirty by eighty five के आसपास एम एम एच जी आता है, लेकिन जो एक बीपी है ये इस वाली सिचुएशन में कि अगर इससे ऊपर बढ़ गया वन फोर्टी या वन फोर्टी से ऊपर चला गया तो हाइपरटेंसिव का सिचुएशन हो सकती है। जैसे प्री डायबिटिक सिचुएशन है, प्री डायबिटीज में ग्लूकोज का लेवल बढ़ा होना, लेकिन उस लेवल तक नहीं बढ़ा होना कि हम उसको डायबिटीज मेलाइटस बोलते हैं, लेकिन अगर जैसे ही ग्लूकोज का लेवल थोड़ा ऊपर बढ़ जाएगा तो वो किस वाली की सिचुएशन में आ जाएगा, वो साइन एंड सिम्टम दिखाई देने लग जाएँगे उसके, तो उसको हम डायग्नोज कंफर्म कर लेंगे, है ना। तो ये सिचुएशन, अ, इसको बोलते हैं हम वाटर लाइन, जो वाटर लाइन पे बीमारी कुछ ही टाइम बाद हो सकती है, इसको डीमार्केशन भी बोला करते हैं। अब इसको पढ़ते हैं हम Floting tip, Submerge Portion और वाटर लाइन को डिटेल में। तो सबसे पहले है यहाँ पे भी Floting tip. Floating tip is represent what physician seen. जो भी डॉक्टर देखा करता है, कोई फिजिशियन देखा करता है, क्लिनिशियन देखा करता है, उसी को ही हम Floting tip रिप्रेजेंट करती है। और ये जो फिजिशियन देखा करता है, या तो कोई क्लिनिकल केसेस या फिर साइन एंड सिम्टम, किसी की भी बीमारी के साइन एंड सिम्टम हो या फिर ऑलरेडी कोई डायग्नोस केसेस हो, जैसे बहुत लंबे टाइम से किसी को डायबिटीज मेलाइटस हो, वो ऑलरेडी डायग्नोस केसेस है, तो उन्हीं को ही डॉक्टर बार बार देखता है। तो it represent what physician seen, और इसको क्लिनिकल केसेस और डायग्नोसिस केसेस के को ही ये इस कैटेगरी में आया करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है clinician is concern with tip of iceberg, क्योंकि क्लिनिशियन सिर्फ उसी पे डिपेंड करता है जिसमें सिम्टम आ रहे हैं, जो चीजें दिखाई दे रही हैं, जो चीजें नहीं दिखाई दे रही हैं, जो अनडायग्नोसिस केस है उसको तो डॉक्टर देखा देखेगा नहीं, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है diagnostic test is done for tip of iceberg, मतलब जो भी दिखाई देने वाले साइन एंड सिम्टम है उन्हीं के लिए ही डायग्नोस्टिक टेस्ट परफॉर्म किया जाएगा। एग्जाम्पल जैसे मैं बताऊं आपको, सपोज करो कि एक क्लाइंट हॉस्पिटल में आया है और कंप्लेन कर रहा है कि मुझे फीवर आ रहा है, फीवर के साथ मुझे स्वेटिंग भी आती है और मेरा वेट बहुत ज्यादा लॉस हो रहा है और फीवर जनरली नाइट में आया करता है। तो ऐसा समझते हैं कि शायद ये सिम्टम ट्यूबरकुलोसिस के हैं, तो ट्यूबरकुलोसिस के लिए डायग्नोस्टिक टेस्ट परफॉर्म किया जाएगा। साइन एंड सिम्टम के बेस पे ही किया जा रहा है और डॉक्टर के द्वारा ही किया जा रहा है, इसलिए फ्लोटिंग टिप वाली कैटेगरी में काउंट होगा। आई होप ये फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अब बढ़ते हैं सबमर्ज पोर्शन पे, मतलब वो पोर्शन जो छुपा हुआ पोर्शन है, हाइड पोर्शन है, इसलिए इसको बोलते हैं सबमर्ज पोर्शन। क्लियर। तो it represent the hidden portion of disease, disease का हिडन पोर्शन को ही रिप्रेजेंट किया जाता है सबमर्जर पोर्शन के द्वारा। एग्जाम्पल बोला गया है लेटेंट केसेस, ऑलरेडी हमने बात कर लिया। लेटेंट केसेस मतलब वो केसेस जिनमें एंटीजन अपनी इनएक्टिव फॉर्म में है, कोई बीमारी नहीं फैला रहा है, लेकिन अगर फेवरेबल कंडीशन कभी भी आई तो कभी भी साइन एंड सिम्टम शो कर सकता है। उसके बाद है inapparent cases, pre symptomatic cases, अभी सिम्टम से पहले वाली अवस्था में सिम्टम आए नहीं है तो प्री सिम्टमेटिक केसेस है। अनडायग्नोसिस केसेस है, डायग्नोस ही नहीं हुआ है लेकिन बीमारी है। उसके बाद में कैरियर in community. क्लियर है, ये कुछ एग्जांपल्स हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं, epidemiologist is concern with hidden portion of iceberg. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबमर्ज पोर्शन को एपिडेमियोलॉजिस्ट देखा करता है, डॉक्टर नहीं देखा करता है, जबकि फ्लोटिंग टिप को डॉक्टर्स या फिजिशियन या फिर क्लिनिशियन देखा करते हैं, जबकि सबमर्ज पोर्शन को कौन देखा करता है, एपिडेमियोलॉजिस्ट। एक एग्जांपल से पढ़ते हैं। जैसे अभी लास्ट कोविड टाइम में क्या हुआ है कि आ, कोई भी क्लाइंट को हमें क्वारंटाइन करना है, जबकि उसे डिजीज नहीं हुई है, लेकिन कोई भी रिस्की एरिया से कोई भी ट्रेवल करते हुए अगर आया है तो उसको जो क्वारंटाइन करने की अथॉरिटी थी वो किसके पास थी, एपिडेमियोलॉजिस्ट को, क्योंकि एपिडेमियोलॉजिस्ट community एरिया में रहता है, उसी को पता रहता है कि कौन केसेस किस तरह से ट्रेवल करके आ रहा है, तो उसको क्वारंटाइन करने का जो काम था वहां पे एपिडेमियोलॉजिस्ट का। तो ऐसे ही सबमर्ज पोर्शन को कौन देखता है, एपिडेमियोलॉजिस्ट, जबकि फ्लोटिंग टिप को देखेगा कोई भी डॉक्टर या फिजिशियन। तो ये एक मेन डिफरेंस है, क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है screening test is done for hidden portion of iceberg. इस कंडीशन में स्क्रीनिंग टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, जबकि फ्लोटिंग टिप के लिए कौन सा टेस्ट परफॉर्म किया जाता है? डायग्नोस्टिक टेस्ट, जिसमें डिजीज को कंफर्म करना है। जबकि यहाँ पे क्या करना है? स्क्रीनिंग टेस्ट, लार्ज एरिया में से कुछ सस्पेक्टेड को हमें बाहर निकालना है। क्लियर है? तो ये यहाँ पे डिफरेंस है डायग्नोस्टिक टेस्ट और स्क्रीनिंग टेस्ट का भी। और एक पॉइंट है यहाँ पे एपिडेमियोलॉजिस्ट और क्लिनिशियन का डिफरेंस दोनों में। तो ये आपको आई होप समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे वाटर लाइन या फिर डीमार्केशन भी इसको हम बोला करते हैं। डीमार्केशन की हमने बात कर ली है, जो अभी केसेस कंफर्म नहीं हुए हैं लेकिन साइन एंड सिम्टम कभी भी आ सकते हैं। It represent demarcation between apparent, मतलब जो साइन एंड सिम्टम दिखाई दे रहे हैं, एंड इनअपेरेंट, जिनमें साइन एंड सिम्टम दिखाई नहीं दे रहे हैं, उन दोनों के बीच वाला ही पोर्शन है वाटर लाइन पोर्शन। तो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है, डीमार्केशन जो लाइन शो करेगा वो वाटर लाइन शो करेगा अपेरेंट एंड इनअपेरेंट केसेस के बीच में। तो ये था थर्ड पॉइंट। अब इसमें एक पॉइंट और बचता है, disease not follow iceberg phenomena. वो कौन सी डिजीजेस हैं जो iceberg phenomenon को फॉलो नहीं किया करती हैं? तो कुछ केसेस हैं यहाँ पे। पहला पॉइंट है मिजल्स, रेबीज, टिटनस, ये कुछ डिजीज हैं जो iceberg phenomenon को फॉलो नहीं किया करती हैं। इससे मतलब समझ में क्या आ रहा है, एक पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है, these diseases have no subclinical cases, ये सब क्लिनिकल केसेस को फॉलो नहीं करती हैं। इसका मतलब क्या है कि जैसे ही ये बीमारी होंगी तो साइन एंड सिम्टम डेफिनेटली आएंगे ही आएंगे। तो इसीलिए ये iceberg phenomenon को फॉलो नहीं करते क्योंकि इसमें सब मर्जन, मर्ज वाला पोर्शन नहीं होगा, जैसी बीमारी होगी वो सो होगी ही होगी, इसलिए iceberg phenomenon को फॉलो नहीं करते। एग्जाम्पल जैसे रेबीज है, अगर रेबीज हुआ है तो डेफिनेटली सिम्टम आएंगे आएंगे। तो इस तरह से इन डिजीज को इस वाली पॉइंट्स में रखा गया है। तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर ये लेक्चर समझ आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much and जय हिंद।